हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह आठ की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ सात खिड़की से। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, निम्न चित्रों को देखकर संरचनाओं के नाम लिखिए जिनके कारण रेल आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है। तो बच्चों, यहाँ पर बच्चों आप क्या देख रहे हैं? ये है सुरंग। दूसरी पिक्चर में है बच्चों पुल, जिस पर रेल चलती है और आसानी से एक साइड से पानी के दूसरे साइड पहुँच जाती है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, रिक्त स्थान भरिए। बच्चों शब्द हैं वायु, two thousand, diesel, level crossing, समपार। बच्चों खाली स्थान है वो जगह है जहाँ पर रेल की पटरी सड़क से मिलती है, तो क्या कहते हैं उस जगह को? लेवल क्रॉसिंग या समपार। जब सड़क पर गाड़ियाँ चलती स्थिति में खड़ी रहती हैं और उनमें से धुआँ निकलता है तो प्रदूषण फैलता है। कौन सा? वायु प्रदूषण। नेक्स्ट है ट्रक और बस में ईंधन का प्रयोग किया जाता है, कौन से का? डीजल ईंधन का। नेक्स्ट है गोवा से केरल जाने के रास्ते में कितने पुल आते हैं? दो हज़ार पुल आते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री है, रेल, बस, ट्रक आदि वाहन पेट्रोल, डीजल जैसे हानिकारक ईंधन पर चलते हैं और प्रदूषण फैलाते हैं, ऐसे ईंधन का कोई विकल्प बताइए। तो बच्चों आंसर है रेल, बस, ट्रक आदि वाहनों को चलाने के लिए सीएनजी गैस तथा बिजली का प्रयोग किया जाना चाहिए। क्वेश्चन है गोवा में बोली जाने वाली भाषा का नाम क्या है बच्चों? सही विकल्प चुनिए। बंगाली, कन्नड़, कोंकणी और असमिया। तो बच्चों सही ऑप्शन है कोंकणी। प्रश्न पाँच है, चित्र बनाकर सीमेंट के पुल व बांस के पुल में अंतर बताइए। तो बच्चों ये है सीमेंट का पुल और ये है बांस का पुल। सीमेंट का पुल मजबूत होता है जबकि बांस का पुल अधिक मजबूत नहीं होता। सीमेंट का पुल लचीला नहीं होता है, लेकिन जो बांस का पुल होता है वह लचीला होता है। सीमेंट के पुल को सरिया, सीमेंट, कंक्रीट आदि से बनाया जाता है, बल्कि बांस के पुल को बांस व रस्सियों द्वारा बनाया जाता है। सीमेंट के पुल मैदानी क्षेत्रों में बनाए जाते हैं, जबकि बांस के पुल अधिक बारिश होने वाले स्थानों पर बनाए जाते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन है, आप ऊपर दर्शाए गए चित्र में ध्यान से देखिए कि लोग किस तरीके से रेलवे फाटक को पार कर रहे हैं। आपके अनुसार क्या यह तरीका सही है? कृपया अपने सुझाव दें। बच्चों आंसर है, रेलवे फाटक पर रेलगाड़ी के निकल जाने की प्रतीक्षा करनी चाहिए तथा फाटक के खुलने पर ही फाटक को पार करना चाहिए।
अब है बच्चों जीवन कौशल। थ्री आर्स अपशिष्ट कूड़े का न्यूनीकरण, इट मीन्स कम करना। न्यूनीकरण का अर्थ है कम इस्तेमाल करना या फिर कम पैदा करना। हम अपने दैनिक जीवन में जाने अनजाने बहुत अधिक अपशिष्ट यानी कि कूड़ा पैदा करते हैं। न्यूनीकरण की विधि में मुख्य रूप से हम अपशिष्ट कूड़े की बढ़ोतरी में कटौती करते हैं। पर्यावरण को साफ रखने के लिए यह अत्यंत महत्वपूर्ण होने के कारण यह थ्री आर्स में सबसे पहला है। यदि हमारे पास अतिरिक्त भोजन, वस्त्र या अन्य कोई वस्तु है तो उसे हम जरूरतमंद को दान कर सकते हैं। हम अपशिष्ट कूड़े को जितना कम उत्पन्न करेंगे हमें उसका उतना ही कम निपटारा करना पड़ेगा। अब बच्चों नेक्स्ट है, सिर्फ एक बार इस्तेमाल होने वाले मास्क का उपयोग ना करें, इसके स्थान पर कपड़े से बना मास्क का उपयोग करें। कपड़े से बने मास्क को आप धोकर बार-बार उपयोग में ला सकते हैं। तो बच्चों आप इस तरीके से कपड़े के बने हुए मास्क को उपयोग में लाएंगे, ना कि बच्चों इस प्रकार के मास्क को। अब बच्चों आपके लिए कुछ गतिविधियां हैं। गतिविधि वन है, निम्नलिखित बातों आदतों का पालन करने का संकल्प लें कि मैं केवल उपयोग के समय ही बिजली के उपकरणों को चालू रखूंगा, रखूंगी और उपयोग ना होने की स्थिति में उनको बंद रखूंगा या फिर रखूंगी। मैं कभी भी पानी को व्यर्थ नहीं करूंगा या करूंगी और सदैव पानी की टंकी को अच्छी तरह से बंद रखूंगा या रखूंगी। मैं बाजार से प्लास्टिक की थैली में मिलने वाले चिप्स नहीं खरीदूंगा या खरीदूंगी। मैं अन्य लोगों को भी अपशिष्ट कूड़ा कम उत्पन्न करने के लिए जागरूक और प्रेरित करूंगा या करूंगी। अब है बच्चों गतिविधि नंबर टू, अपने माता-पिता की मदद से घर पर कोई भी एक सेहतमंद पेय बनाएं जिसे बाजार से मिलने वाले पेय ड्रिंक से बदला जा सके। तो बच्चों आप घर पर रहकर नींबू पानी, इट मीन्स नींबू की शिकंजी बना सकते हैं, जलजीरे का पानी बना सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से आप कोई भी पेय बना सकते हैं घर पर। अब है बच्चों संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। ईद उल जुहा, ईद उल जुहा बकर ईद, जिसे ईद अल अधा या ईद उल अधा के नाम से भी जाना जाता है, एक ऐसा त्यौहार है जिसे मुसलमान विशेष प्रार्थना, बधाई और उपहार के साथ मनाते हैं। इसे बलिदान का पर्व कहा जाता है। पर्व कहते हैं बच्चों त्यौहार को। जब आप खुद पर विश्वास करते हैं तो आपने आधा काम पहले से पूरा कर लिया है। खाद्य रंग है बैंगनी या नीला। बैंगनी या नीले रंग का खाद्य पदार्थ खाएं जैसे कि जामुन, अंगूर, बैंगन, प्याज आदि। परिवार के साथ समय, खेल, तंबोला, व्यापार, अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलें। दिन की गतिविधि है अग्निहीन आग के प्रयोग के बिना खाना बनाना। अपनी माँ की मदद से फ्रूट चाट, अंकुरित अनाज, भेलपूरी आदि बनाएं। दैनिक दिनचर्या में निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.